बहुत अच्छा डिसीजन है, ताज्जुब की बात है, देश आज़ाद हुए काफ़ी टाइम हो गया, ये डिसीजन बहुत पहले हो जाना चाहिए। INDIA वो है जो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बना हुआ है, जिसमें पाकिस्तान भी नहीं है, INDIA में बांग्लादेश भी नहीं है, वो INDIA है। और भारत क्या है? भारत वो है जो ईरान से ले करके अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इस देश में पढ़ाया गया कि अकबर महान था। राणा को कहा जाता महाराणा और प्रताप, मगर पढ़ाया गया अकबर का। INDIA एक भद्दा मजाक है, INDIA गुलामी का एक सूचक है। भारत जो है, भारत महान है। और भारत एक ऐसा शब्द है जो वास्तव में कौमी एकता का सबसे बड़ा, ये INDIA शब्द एक then है, ये विदेशी कल्चर है, ये उन लोगों का कल्चर है। मैं आपको बता रहा हूँ जो मैडम माउंटबेटन स्कर्ट पहने रहती थी वो इंडियंस कहलाती थी, और भारतीय महिला साड़ी पहने रहती थी।
NCERT की किताबों में एक ऐतिहासिक बदलाव होने जा रहा है। अब इन किताबों में INDIA की जगह अब भारत पढ़ेंगे। जी हां, ये बड़ा बदलाव जिसे NCERT पैनल ने मंजूरी दे दी है। इस पूरी खबर को लेकर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, जिस तरीके से लगातार भारत और INDIA को लेकर जो है बवाल छिड़ा हुआ है, राजनीतिक बवाल कहें या देश में तमाम लोगों की राय कहें, लेकिन अब ये बड़ा बदलाव जो है वो NCERT की किताबों में होने जा रहा है। यानी जो बच्चे हैं, जो छात्र हैं, वो अब INDIA की जगह भारत पढ़ेंगे। क्या कहेंगे इस पूरे फैसले पर आप?
देखिए, ये बहुत अच्छा डिसीजन है, ताज्जुब की बात है, देश आज़ाद हुए काफ़ी टाइम हो गया, ये डिसीजन बहुत पहले हो जाना चाहिए। कि बहुत अफसोस की बात है कि हमारे ही देश में हमारी ही हिस्ट्री नहीं पढ़ाई जाती, जबकि वही हिस्ट्री विदेश में पढ़ाई जाती है। डिजर्ट फॉक्स पढ़ाया जाता है रोमेल, परंतु तो भारत के महाराणा प्रताप नहीं पढ़ाए जाते हैं, शिवाजी नहीं पढ़ाए जाते। शिवाजी का पूरा इंटरनेशनल लेवल पे छापामार सब पद्धति जो है वो लड़ाई पढ़ाई जाती है। आपको बता रहे हैं यहीं के हरि सिंह नलवा है, पूरे वर्ल्ड में पढ़ाया जाता है मिलिट्री साइंस ने। ये बहुत बड़ा डिसीजन है। और आपको बता दें, National Council of Education Research and Training Centre ने जो ये कर लिया है बहुत बड़ा। अब आपको बता दें, इसके लिए कमेटी गठित की गई थी। कमेटी में सभी समुदाय, सभी लोग थे। कमेटी, उस कमेटी ने रिकमेंड किया, वो किसी पार्टी विशेष की कमेटी नहीं थी। उन्होंने एक्सेप्ट किया कि जब पूरे वर्ल्ड में पढ़ाया जा रहा है इंडियन का वो, तो यहाँ पर भी उन्होंने कहा यह है कि जो किताबें छप गई हैं इनको पुनः छापना पड़ेगा अमेंडमेंट कर करके, और उस पर ये चीज़ जोड़ा जाए। जोड़ा क्या जाएगा? INDIA की जगह भारत। अब मैं आपको क्लियर कर दूं, कितने अफसोस की बात है, INDIA क्या है? INDIA वो है जो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बना हुआ है, जिसमें पाकिस्तान भी नहीं है, INDIA में बांग्लादेश भी नहीं है, वो INDIA है।
और भारत क्या है? भारत वो है जो ईरान से ले करके अफगानिस्तान, पाकिस्तान, जब देश आज़ाद था इसके पहले भारत था, भारत। और भारत से ही बाद में INDIA क्या हो गया, टुकड़े होकर के बांग्लादेश, श्रीलंका और इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा, कंबोडिया। सबसे जो बड़े मंदिर कहाँ पे? इंडोनेशिया। आज भी वहाँ पर राम का वो चलता है, वहाँ राम की हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। वहाँ के सिक्के में वहाँ के 95% परसेंटेज लोग मुस्लिम हैं, 97 परसेंटेज लोग मुस्लिम हैं। वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा मुस्लिम वहाँ पर है, मगर वहाँ क्या चाहिए, राम के सिक्के चलते हैं, राम के हिस्ट्री पढ़ाई। सबसे बड़ा मंदिर कौन सा वर्ल्ड का? कंबोडिया में सबसे बड़ा मंदिर कौन है? अब
यहाँ पर, यहाँ पर एक और जो बात कही गई है वो ये सिफारिश भी की गई है कि हिंदू विक्ट्रीज जो हैं उन्हें पढ़ाया जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो आपने जिक्र किया कि महाराणा प्रताप की कहानी नहीं पढ़ाई गई, यानी जो हमारे कहीं ना कहीं जाबाज जो लोग रहे हैं उनकी कहानियां नहीं पढ़ाई गई, मुगलों को कहीं ना कहीं किताबों में छापा गया है, खासतौर पर उन्हें तवज्जो दी गई है। तो क्या आप ये मानते हैं कि ये डिसीजन जो है इस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और ये डिसीजन होना चाहिए था पहले, लेकिन देरी हुई है?
देखिए, बहुत बड़ी देरी हुई है। आपको बताना है, जो हिस्ट्री पढ़ाई गई जानबूझ के इतनी ज़्यादा मतलब उस पर निर्ममता से पढ़ाई गई है, इतनी ज़्यादा बेहूदगी उसको समझ लीजिए हिस्ट्री में। दुर्भाग्य रहा इस देश में इतिहासकार जो थे उनको खुद ही कंसेप्ट क्लियर नहीं था। वो वो इतिहासकार होते थे जो चमचे होते थे सरकार के, और उन्होंने इतिहास को इतना रौंदा है। मैं आपको बता रहा हूँ, अकबर का शासन बहुत बड़ा नहीं था। चक्रवर्ती सम्राट थे तो हर्षवर्धन थे, चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य थे, चक्रवर्ती सम्राट अशोक थे, ये पढ़ाया जाता। चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त थे, इनके राज्य बहुत बड़े थे। अकबर का दिल्ली के आसपास ही शासन नहीं था, हरियाणा में अकबर का शासन नहीं था, पश्चिमी uttar pradesh में नहीं था, मेवाड़ में कभी नहीं रहा, जाटों की बेल्ट में अकबर का शासन दिल्ली के आसपास नहीं था। सिर्फ अकबर आगरे में और दिल्ली के एक बहुत छोटे से हिस्से में, जो पुरानी दिल्ली का जमुना जी से लेकर के और बल्ली मरान तक, बस इतना शासन था। मगर इस देश में पढ़ाया गया कि अकबर महान था। राणा को कहा जाता महाराणा, आज भी सब लोग कहते हैं महाराणा प्रताप, महाराणा और प्रताप, मगर पढ़ाया गया अकबर का। ये देश का जो हरि सिंह नलवा वर्ल्ड का माना हुआ वो था, मगर उसकी हिस्ट्री नहीं, बंदा बैरागी की हिस्ट्री, बिजली पासी की हिस्ट्री नहीं पढ़ाई गई। तमाम एक से एक बिलियन, मैं आपको बता रहा हूँ, कुंवर सिंह, जिनकी वर्ल्ड में हिस्ट्री पढ़ाई जाती है, बिहार के कुंवर सिंह, यहाँ नहीं पढ़ाई। वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा दिनों तक युद्ध था वो बक्सर का था, वो नहीं पढ़ाया जाता है।
यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण सवाल अब उठता है, क्योंकि जब से ये India alliance तैयार हुआ है लगातार INDIA से भारत की बात हो रही है। यहाँ एक सवाल ये है कि अगर NCERT पैनल ने इसको मंजूरी दे दी है कि ये ऐतिहासिक बदलाव अब उनकी किताबों में होगा, तो आपको क्या लगता है कि इसको लेकर राजनीतिक बवाल भी देखने को मिल सकता है? क्या आ, आपको लगता है कि पार्टियों की प्रतिक्रियाएं आएंगी, कुछ नेता बौखलाएंगे?
निश्चित तौर पे आएगी। देखिए उसकी वजह मैं आपको बता दूं, इसका नाम INDIA रखा गया बड़े हिसाब से, नेहरू जी की ये then थी। नेहरू जी ने पूरे उसमें इंटरनेशनल लेवल में कहा था Indira is India, India is Indira. Indira Gandhi जब फॉरेन पे गई उन्होंने खुद अपने देवकांत बरुआ उनसे कहलाया, देखिए भाई Indira is India, India is Indira, यही INDIA, ये यहाँ नारा दिया गया India is Indira, Indira is India. ये एक सोची समझी साजिश थी INDIA क्या है इंदिरा से जोड़ने का। जो, जो भारत रत्न मिला था इंदिरा गांधी ने, जो ज़बरदस्ती ले लिया था बेशर्मी से 1971 के बाद भारत चीन के युद्ध में, वो वास्तव में मिलना चाहिए था किनको, उनको मानिक शाह को भारत रत्न मिला था, INDIA रत्न नहीं। और भारत जो है, भारत में राम हुए, भारत में कृष्ण हुए, INDIA में नहीं। तब आप समझ लीजिए क्यों INDIA, INDIA एक भद्दा मजाक है, INDIA गुलामी का एक सूचक है। भारत जो है, भारत महान है, भारत भाग्य विधाता है, ये कहा जाता है भारत भाग्य विधाता, भारत महान है। और भारत एक ऐसा शब्द है जो वास्तव में कौमी एकता का सबसे बड़ा, भरत ऋषि थे, जैनों में भरत ऋषि हुए, बौद्ध में भरत, गौतम बुद्ध भी कहाँ भारत में हुए थे, महावीर स्वामी जी कहाँ हुए थे, भारत में हुए थे, मोतीलाल नेहरू कहाँ पैदा हुए थे, भारत में पैदा हुए थे, भारत में, ना ही कि उसमें पैदा हुए थे, वो जो कश्मीर जहाँ 370 लगा, भारत में पैदा हुए थे, सारे लोग भारत में हुए थे। तो INDIA ये बहुत अच्छा रहा, ये एक सम्मान की सुविधा है। आदमी एक ही पहले आज़ादी से पहले क्या नारा लगता था, भारत जिंदाबाद, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम। ये INDIA शब्द एक then है, ये विदेशी कल्चर है, ये उन लोगों का कल्चर है। मैं आपको बता रहा हूँ जो मैडम माउंटबेटन स्कर्ट पहने रहती थी वो इंडियंस कहलाती थी, और भारतीय महिला साड़ी पहने रहती थी। ये एग्जाम्पल मैं नहीं दे रहा हूँ, ये उस समय के समाचार पत्रों ने दिया था। उस समय एक प्रताप पेपर था, प्रताप पेपर जो उनका था गणेश शंकर विद्यार्थी जी का, और सरस्वती पत्रिका जो उनकी थी महावीर साहब द्विवेदी ने, उन्होंने दिया था इंडियन गर्ल्स, इसमें अंतर है। वो जो स्कर्ट पहने रहती थी और नेहरू जी जिनके साथ रहते थे वो इंडियन गर्ल्स थी। और ये क्या थी, ये, ये, ये जो भारतीय नारी होती थी वो साड़ियाँ पहने रहती। INDIA उसमें इतना अंतर है।
तो इस पूरे मामले को लेकर विस्तार से वरिष्ठ पत्रकार अजय जी ने अपनी बात रखी और ये बताया कि किस तरीके से आज वो दिन आखिरकार आ गया है जब जो देश के छात्र छात्राएं हैं वो अपने इतिहास को जानेंगे, वो उन महापुरुषों की कहानियां पढ़ेंगे जिन्होंने भारत को आज़ादी दिलाने में और साथ ही भारत को भारत बनाने में कहीं ना कहीं अहम भूमिका निभाई है। जाहिर तौर पर यह फैसला काफ़ी पहले लिया जाना चाहिए था, देरी हुई है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, वो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि NCERT ने ये बड़ा बदलाव जिसको मंजूरी दे दी है और आने वाले वक्त में इस पर क्या राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आएंगी, कौन नेता बौखलाएंगे, कौन क्या कहेगा, इस पर भी हमारी निगाहें टिकी रहेंगी। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।